इसके पीछे वाला जो वीडियो था ग्राफ के बारे में बताया था, ठीक है, वहीं पे हम बताए थे कि वेग, वेग हर कंडीशन में अलग अलग इक्वेशन होता है, ठीक है, वेग का। तो हमने बात करते हैं क्या कि वेग, वेग जो होता है ये टाइप नहीं है, हर एक मोशन के द्वारा वेग, एक्सेलरेशन, वेग ही बदल जाता है। तो वेग बदलेगा तो एक्सेलरेशन बदलेगा, एक्सेलरेशन बदलेगा तो फोर्स बदलेगा, सबका अलग अलग नाम है। इसमें पढ़िएगा तो फोर्स का अलग नाम है, बल का अलग नाम है, इसमें पढ़िएगा तो फोर्स अलग लगता है, इसमें पढ़िएगा तो फोर्स अलग लगता है। इसका इक्वेशन देखिएगा अलग रहता है, इसका इक्वेशन अलग रहता है, इसके इक्वेशन अलग रहता है। वेग के द्वारा ही आप त्वरण को समझ सकते हैं, वेग के द्वारा ही बल को क्या होता है, उससे आगे जब त्वरण डिफाइंड होगा तो त्वरण से ही नहीं बल का डिफाइंड होगा, उसी के कारण मोमेंटम भी डिफाइंड होगा। सबका अलग अलग बात हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि लीनियर मोशन में कि हमेशा जो इसमें बात करेंगे कि पार्टिकल जो होता है सरल रेखा पर गमन करता है, क्या है, सरल लाइन पर, इसी पर गमन करेगा, इस पर करेगा या तो वर्टिकल करेगा, या तो सरल रेखा पर करेगा या तो वर्टिकल। क्या ये वर्टिकल लाइन क्या ये सरल रेखा को रिप्रेजेंट नहीं करता है? करता है। तो इस पर भी मोशन करेगा तो इस पर भी मोशन करेगा, ठीक है। पार्टिकल अगर हॉरिजॉन्टल है ये वर्टिकल है, ठीक है। सर्कुलर में से इसमें जब भी बात करेंगे तो इसमें कोई भी पार्टिकल जो होता है ये सर्कुलर मोशन में, मतलब सर्कुलर में क्या करेगा, वो मोशन करेगा। तो इसका Velocity, इसमें एक्सेलरेशन क्या होता है, इसमें फोर्स क्या होता है, अलग अलग होता है, उसका इक्वेशन ही अलग अलग होता है, हम सब बताएंगे। यही कारण है कि सरल गति एक रेखीय वेग, जिसको सरल मोशन के द्वारा ही रेखीय वेग क्या होता है, यानी उत्पन्न होता है। सर्कुलर मोशन के कारण सर्कुलर वेग, जिसको एंगुलर Velocity कहते हैं, उसका अलग इक्वेशन हो जाता है। सिंपल हार्मोनिक मोशन का जो एक वेग और त्वरण, उसका बल एक अलग ही उसका नाम है, ठीक है। तो आप इसे समझ सकते हैं। आ, इसमें जो होगा एक पेंडुलम होता है, आप देखे होइएगा यहाँ एक वो मैंने कि घड़ी का एक पेंडुलम होता है, जो इसको इक्विलिब्रियम पॉइंट कहते हैं। क्या इसका बताएंगे हम कि यहाँ से क्या होता है कि ये रोटेट करते यहाँ जाता है, फिर ये रोटेट करते करते यहाँ आता है, ठीक है। आपने देखा क्या है कि ये पार्टिकल जो होता है इक्विलिब्रियम पॉइंट के अपने इर्द गिर्द क्या होता है, निश्चित समय अंतराल में क्या करता है, ये रोटेट करता है। क्या करेगा, पहले जाएगा फिर आएगा, फिर इधर फिर जाएगा, फिर इधर आएगा। समझ में आया? मतलब इधर जाता है तो फिर इधर आता है, ठीक है। वो ऐसे ऐसे रोटेट करेगा। तो इसका इक्वेशन अलग ही होता है, इसका इक्वेशन अलग होता है, इसका इक्वेशन अलग होता है। तो हम लोग अब पढ़ेंगे तो इसका चैप्टर ही अलग बना देंगे। ये चैप्टर यही कारण कि अलग अलग है, ये भी अलग अलग चैप्टर है। तो हमने कहा है कि इसी भी Speed & Velocity में, Speed & Velocity में क्या होगा, गति और वेग में ही इसको पढ़ाएंगे हम।
तो लीनियर मोशन अब दो टाइप का हो जाता है, तो या तो एक Horizontal Motion में पार्टिकल मोशन करता है या तो वर्टिकल डायरेक्शन में मोशन करता है। वर्टिकल मोशन करता है मतलब वर्टिकल डायरेक्शन में करता है, तो उसका भी इक्वेशन अलग हो जाता है, और Horizontal फेंकता है उसका भी इक्वेशन अलग हो जाता है। तो हम बात करते हैं अब लीनियर इक्वेशन के बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। लीनियर मोशन का हम लोग आज क्या करेंगे, चर्चा करेंगे, उसका Velocity क्या होता है, उसके दूरी क्या होता है, उसकी चाल क्या होता है, उसका फोर्स क्या होता है, एक्सेलरेशन क्या होता है, इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे इसमें, ठीक है, रेखीय वेग के द्वारा, ठीक है। तो हम लोग आगे बढ़ेंगे आज, ठीक है। अब हम बात करते हैं लीनियर मोशन। लीनियर मोशन जिसको बोलते हैं सरल गति, क्या बोलते हैं, सरल गति। तो सरल गति में क्या होता है कि इसमें दो प्रकार का मोशन हो जाता है। क्या होता है, दो प्रकार का मोशन हो जाता है। एगो तो Horizontal, Horizontal Motion होता है, एक होता है वर्टिकल, वर्टिकल मोशन जिसको क्षैतिज कहते हैं, क्षैतिज गति कहते हैं, इसको बोलेंगे उदर्ग, उदर्ग गति बोलते हैं, ठीक है। अब इसके द्वारा क्या इक्वेशन होगा, वर्टिकल के द्वारा क्या इक्वेशन होगा, उसके बारे में हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो इसके द्वारा हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो क्षैतिज गति उदर्ग गति के द्वारा इसको हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले इसके इक्वेशन क्या होता है, तब उसके बाद हम लोग जानेंगे वर्टिकल इक्वेशन क्या होता है, तब दोनों के बेस्ट प्रॉब्लम बनाएंगे, ठीक है। दोनों का बेस्ट प्रॉब्लम मतलब न्यूमेरिकल बनाएंगे हम लोग, ठीक है। तो हम बात करते हैं अब Horizontal Motion का, ठीक है। अब हम बात करते हैं Horizontal Motion का। Horizontal Motion जिसको बोलते हैं क्षैतिज, क्षैतिज गति, ठीक है, क्षैतिज गति। इस पे क्या होता है कि जब भी मोशन की चर्चा करेंगे क्षैतिज वाला करेंगे। कैसे कि एक सड़क पर, जैसे सड़क पर चलते हुई गाड़ियाँ, ये सब की चर्चा करेंगे। इस पर एक सड़क पर गाड़ी इतना किलोमीटर पर घंटा जाता है, इतना किलोमीटर का ब्रेक लग जाता है, उसके अंतिम वेग ये हो जाता है, Velocity ऐसे टाइप के, ऐसे टाइप का इसमें चर्चा करेंगे हम लोग, ठीक है। तो हमेशा क्या होता है कि क्षैतिज गति की इसमें लिखेंगे क्या कि कोई पार्टिकल, कोई वस्तु क्या होता है, हमेशा क्षैतिज दिशा में ही गमन करता है, उसी को कहते हैं क्षैतिज गति, ठीक है। तो हम उसकी चर्चा करेंगे अभी यहाँ, ठीक है। तो सबसे पहले ये बताइए कि इसका इक्वेशन बताते हैं।
कोनो परीक्षा में ये पर, पर, अथी बोलते हैं ना उसको परिभाषा पूछता नहीं है। डायरेक्ट इसके थ्रू मतलब कि केवल क्वेश्चन को समझने के लिए केवल हमने इसको साधारण किया है कि क्षैतिज गति और एक वर्टिकल मोशन, मतलब केवल समझने के लिए कि क्षैतिज गति का इक्वेशन क्या होता है और वर्टिकल में इक्वेशन क्या होता है। बच्चा ये नहीं समझ पाता है कि सुनते ही नहीं कि एस बराबर U T plus half A T square, कभी कभी होता है U T plus half G T square हो जाता है, तो जी कब हो लगेगा ए कब लगेगा ये पते नहीं चलता है। तो हमने इसलिए इसको समझने के लिए हॉरिजॉन्टल गति लिया है, एक वर्टिकल गति लाया है, वर्टिकल मोशन लाया है और एक Horizontal Motion लाया है ताकि समझने में दिक्कत ना हो। तो इसलिए क्षैतिज गति, इसमें जब भी एक्सेलरेशन होगा तो ए की बात करेंगे, इसमें जब भी एक्सेलरेशन की बात करेंगे तो ए की बात करेंगे। अब वर्टिकल में जाएंगे तो जी की बात करेंगे वहाँ, ठीक है, याद रखिएगा। हम वर्टिकल के बारे में बताएंगे तो वहाँ थोड़ा सा बताएंगे कि जी के बारे में क्या क्या कैसे हम लोग लेते हैं उसके बारे में बताएंगे। अभी क्षैतिज गति की बात करेंगे तो एक नंबर इसका इक्वेशन होता है, इसमें जब भी, भी दूरी निकालेंगे तो यू टी प्लस माने U T plus half A T square, ठीक है। दूसरा नंबर इक्वेशन होता है इसका, दूसरा नंबर में होता है कि a बराबर v minus U by T होता है ना, इससे आप निकाल सकते हैं v बराबर u plus A T, ठीक है, इससे निकाल सकते हैं कि वेग में परिवर्तन की जो दर होती है या इकाई समय में वेग में जो परिवर्तन होता है उसी को त्वरण कहते हैं। दिखेंगे ए क्या है, बी क्या है, माने यू क्या है, टी क्या है, ये सब हम हम बात करेंगे, ठीक है। तीस नंबर में होता है कि you square we square बराबर U square plus two A S. चौथा नंबर इक्वेशन होता है एस बराबर U U plus V by two into T. क्या होता है कि एस बराबर U plus V by two into T होता है। याद रखिएगा चार गो इक्वेशन है, इसी से आपके सारे लीनियर इक्वेशन का जो होता है क्षैतिज गति के बारे में, इसमें जब भी मोशन की बात करेंगे तो क्षैतिज दिशा में जब भी मोशन की चर्चा करेंगे तो इस दिशा में हम बात करेंगे, ऐसे या तो ऐसे बात करेंगे, मतलब कि हमेशा हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल जिसको क्षैतिज, जो धरती के समानांतर जितना मोशन हो सब इसके हम जरिए बात करेंगे, ठीक है, हम इसके जरिए बात करेंगे। ओके, हमको उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे, ठीक है। इसी में प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ाएंगे, नहीं तो प्रोजेक्टाइल मोशन एक अलग चैप्टर ही बना देंगे समझने के लिए। अभी फिलहाल दुइयों को समझिए, प्रोजेक्टाइल मोशन अलग चैप्टर बना देंगे हम, ठीक है। प्रोजेक्टाइल मोशन क्रिकेट खेलते हैं तो वह ऐसे मोशन करता है, तो उसकी चर्चा अलग कर देंगे हम, ठीक है। वही हम बात करते हैं यहाँ, वही इसकी चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। जब भी मोशन करेंगे तो प्लेन की बात करेंगे। अब यहाँ हम समझ सकते हैं, अब यहाँ समझ सकते हैं कि एस जो है क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, जिसको विस्थापन कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट जिसको विस्थापन, थोड़ा सा इसको ऐसी करना पड़ेगा, यहाँ लिख लीजिएगा, मैंने इक्वेशन लिखने के बाद यहाँ लिख लीजिएगा, u जो होगा वह होगा इनिशियल, इनिशियल Velocity है जिसको प्रारंभिक वेग कहेंगे, v क्या है फाइनल Velocity जिसको अंतिम वेग कहते हैं। अब क्या है, ये जो है एक्सेलरेशन है जिसको त्वरण बोलते हैं। अब क्या है, टी क्या है, टाइम है जिसको समय बोलते हैं। क्या और कुछ छूटा है? ये हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, सब हो गया है। हमको लगभग होता है इतना लिख लीजिएगा, ठीक है, कि इसका मीनिंग क्या क्या होता है। तो क्षैतिज गति का इक्वेशन लिखा दिए, जब भी मोशन होगा तो हॉरिजॉन्टल, जब भी हॉरिजॉन्टल, हम बार बार कहते हैं कि हॉरिजॉन्टल होगा, पृथ्वी के समानांतर जो भी अगर मोशन होगा तो वह एक्सेलरेशन ए का प्रयोग करिएगा, वो एक्सेलरेशन ए का प्रयोग करिएगा। क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा, चाहे उसको निकालना पड़ेगा, वही बात है, यहाँ से निकालिए चाहे यहाँ से निकालिए, हर इक्वेशन में होगा एक्सेलरेशन। यहाँ तो एक्सेलरेशन है ही नहीं है ये, देखिए मुख्य रूप से तीन ही इक्वेशन होता है, यही तीन गो, यही तीन गो इक्वेशन होता है मुख्य रूप से। लेकिन ये, ये, इन दोनों को सोल्व करने के बाद तीनों का तो ये इक्वेशन मिला है, ताकि इसमें एक्सेलरेशन अगर नहीं दिया हुआ हो, अगर एक्सेलरेशन नहीं दिया हुआ हो, अगर डिस्प्लेसमेंट मतलब दूरी, इसमें दूरी कहेगा ना तो समझिएगा वह विस्थापन है, दूरी भी देगा तो विस्थापन मान लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि बेस्ट प्रॉब्लम का है कि दूरी जो होता है आजकल जो है ना ये चलता नहीं है। दूरी क्वेश्चन में कहे चाहे ना कहे, विस्थापन कहे या ना कहे, विस्थापन कहेगा तो दूरी वही होगा, दूरी कहेगा तो विस्थापन वही होगा। क्वेश्चन के रेशियो से हम बात करना चाह रहे हैं, ठीक है। बेस्ट प्रॉब्लम भाषा के अनुसार, अकॉर्डिंग क्वेश्चन के अनुसार दूरी, दूरी और विस्थापन चेंज होता रहता है, क्वेश्चन के अनुसार हम बात कर रहे हैं, ठीक है। ये नहीं कि उसको मान ही लेना, ऐसा नहीं हो सकता है। जब फिगर वाला क्वेश्चन देगा तो दूरी अलग रहता है, विस्थापन अलग मान निकलता है, ठीक है। वैसा दूरी और विस्थापन दोनों एक समान नहीं मानिएगा, वही हम बात करेंगे, ठीक है।
तो इसको लिख लीजिएगा, इसका मीनिंग क्या क्या होता है वर्ड का, यही बात करें। इसमें जब भी एक्सेलरेशन की बात करेंगे तो ये लिखिएगा, ठीक है। हम उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे। अब अगला वीडियो में जो होता है वर्टिकल मोशन के लिए इक्वेशन लेकर आएंगे, उसमें क्या होगा कि जब जी का मान की हम जैसे हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पृथ्वी पर एक ग्रेविटी पाया जाता है। पृथ्वी का एक आंतरिक जी होता है जिसका नाम है कैपिटल स्मॉल जी होता है, जिसको ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बोलते हैं, ठीक है। वो होता है, उसका मान 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है या 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, ठीक है। वो जी क्या होता है, जब वर्टिकल डायरेक्शन में फेंकिएगा तो जी का मान घटता है, क्योंकि जी तो ऑलरेडी पृथ्वी पर है, बराबर है। लेकिन अगर जी जैसे जैसे वस्तु को ऊपर फेंकेंगे तो जी का मान तो यहाँ ना है, धीरे धीरे ऊपर की ओर जाएगा तो घटेगा। अब पृथ्वी क्या करेगा, इस वस्तु को अब अपनी ओर क्या होगा, इस जब से जब से इसके विरुद्ध जितना Velocity मैंने जितना फोर्स से आप ऊपर फेंकिएगा तो Velocity कहीं ना कहीं तो उसको मैंने अंतिम होगा तो आप Velocity जीरो हो जाएगा। तो पृथ्वी क्या करेगा, इस वस्तु को अपनी ओर मैंने क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। जब अट्रैक्ट करेगा तो यह जी का मान जब ऊपर की ओर आएगा तो ये तो वहाँ तो कम था, यहाँ से जैसे जैसे ऊपर गया तो जी का मान घटा। अब ये पृथ्वी पर जी का मान ज़्यादा हो गया तो ये क्या करेगा, वस्तु को अपनी ओर खींचेगा, वस्तु को अपनी ओर खींचेगा तो जी का मान बढ़ेगा। तो हम बताएंगे जब वर्टिकल डायरेक्शन में जब वस्तु ऊपर नीचे से ऊपर की ओर फेंकेंगे तो जी का मान निगेटिव होगा, और ऊपर से जब नीचे आएगा तो जी का मान पॉजिटिव होगा। उसका इक्वेशन दोनों कंडीशन का अलग अलग हम चर्चा करेंगे अगला वीडियो में, ठीक है। और उम्मीद करते हैं कि आप ये तो समझ गए होंगे, ठीक है। मेन हम ये बता दिए फर्क कि सर कि मोशन में कैसे कैसे मैंने चर्चा करेंगे कि वैसे वैसे इक्वेशन को मैंने प्रॉब्लम जैसे जैसे क्वेश्चन पूछेगा मैंने क्या होते हैं न्यूमेरिकल, वैसे वैसे इक्वेशन का जरिए उसको मैंने क्या करेंगे लगाएंगे और उसका सोल्व करेंगे, ठीक है। हम उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे, ठीक है। Okay, thanks.